हेलो फ्रेंड वेल्कम टू माई यूट्यूग चैनल अकांचा क्लासेज आज हम आपको बताने वाले हैं एल हॉस्पिटल रूल के बारे में यह रूल कैसे अप्लाई करना है आपको और इससे किस टाइप के कोस्टन्स बनते हैं और इसको आप कैसे सौल करेंगे इसके बारे म पर जूएङ का कोईस्टन होता है इसके अमेशा दूसरी बात हमाय बाल एक सकते हैं अ हमकर चैनल भेल एक ते क्रवज यह हमने लिया प्रूल आपके लिमिट के किसी भी कुश्चन आपके सकते हैं और यह जो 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 आपको जीरो और इंफरनाइट वा इंफरनाइट तो क्या आजाएगा हमारा limit x tends to 2, 2 का square 4 minus 4 upon 2 minus 2, तो यह हमारा limit apply करने के बाद क्या आएगा? 0 upon 0, मतलब यह हमारा क्या होगा? 0 by 0 का type बन रहा है, तो यहां पर आपको क्या देखना है? अगर type 0 by 0 का है और infinite by infinite का है, आप यहां पर एक ही condition है, कि आपको जो question होना चाहिए वो 0 by 0 का और infinite by infinite का होना चाहिए, इसके लावाज पर कोई भी condition नहीं है, तो इसको apply करने के लिए आप करते क्या है? क्या करेंगे? इसका differentiation करना होते हैं आपको, तो f dash x upon g dash x, अब यहां पर आप लोगो यहां पर डिवाइड रूल लहीं अप्लाई करना है, ऊपर वाले का अलग करना है, क्या करना है, आप लोगो यहां पर डिवाइड रूल लगाना है, ना फिर आपको कुछ अलग से रूल इसमें अप्लाई करना है, आपको क्या करना है, इसका differentiation कर देना है, अगर यह हट जाएगा 0 by 0, तो आप आसानी से लिमिट पूट करके, इसके इस question को solve कर सकते हैं, बस आपको क्या करना है, इसमें regularly आप लोगो differentiation करते जाना है, और आप लोगो एक बात और यहां तक नहीं है, कि इसमें condition क्या होना है, 0 by 0 का question होना चाहिए, और infinite by infinite का, और आप आपको बस इसका differentiation कर देना है, इसका आपको question solve हो जाएगे, तो अब हम आपको बताएं कि कुछ examples लेके कि इसकी questions कैसे बनते है, L hospital rule के, तो हमने यहाँ पर पहला question लिखा हुआ है, limit x tends to 0, x upon under root 1 plus x minus under root 1 minus है, तो सबसे पहले मुझे आप चेक करना है, कि यह 0 by 0 या फिर इंफ या नहीं, तो आप इसके लिए क्या करेंगे, 0 by 0 by 5 by 5 कर condition check करने के लिए आपकी limit आपको इस question में put करनी होती है, जो भी आपका function दिया होता है, उसमें आप क्या करेंगे, limit put कर देंगे, तो limit जब put करेंगे, तो 0 upon under root 1 plus 0 minus under root 1 minus 0, इसको solve करेंगे, 0 under root 1 minus under root 1, मतलब आपका आ आप, आप apply कर देंगे, तो देखें कैसे करेंगे आप, तो आपको मैंने बताया कि L hospital rule में क्या करना होता है, आपको differentiation करना होता है, तो आप क्यालिकेंगे, limit x tends to 0, किसी में कोई changes नहीं आएगे, सिप आपको केवाल ऊपर और नीचे का जैसा भी आपको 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 आपक यक्स का क्या होता है, 1 upon 2 root 1 plus x, यहां पर एक जिर्म क्या है, 1 plus x तो इसका फिर से उकल्ट करेंगे, तो 1 का 0 हो जाएगा, प्लस x का 1 हो जाएगा, minus, फिर से under root 1 minus x क्या होगा, under root 1 minus x का 1 upon 2 under root 1 minus x, 1 का 0, और minus x का minus 1, अब देखें, limit x मैंने आपको क्या बताया है, यहां पर आपको आउकलन जब तक करते रहें, जब तक आपकी limit, यह जो आपका 0 by 0 बंद रहा है, जब तक खतम ना हो जाए, मतलब 0 by 0 बंद ना हो जाए, तब तक आप लोग को आउकलन करते रहें, तो देखें, हम यहां पर इसको पहले थोड़ा से solve करेंगे, 1 upon 2 under root 1 plus x आजाएगा तो आपको इसको थोड़ा से solve कर लेना है, जैसा मैंने आपको बताया कि आउकलन आपको जब तक करना है, जब तक आपका 0 by 0 खतम नहीं हो जाता है, मतलब 0 by 0 आना बंद ना हो जाए, तो यहां पर हम इसको थोड़ा से solve करेंगे, और minus minus क्या हो जाएगा, यहां पर plus upon 2 under root 1 minus से solve कर देखें यह एसा ही रहेगा, अब आप देखी एक बार limit put करके, बिच बिच में देखेंगा कि आप लोका 0 by 0 आतो रहा है यह नहीं, तो देखें उपर 1 है, जैसा कि उपर put करेंगे, आपить 0 पूट करेंगी, यहां पर जीरो पूट करेंगी, तो आपका 0 नहीं आएग इसका मतलब आपको स्यप्रिस में क्या करना है एक बार ही डिफ्रेंशियेशन करना पड़ेगा तो आपका साथ इसमें लिमिट कर सकते हैं तो जैसे कि हम लिमिट करेंगे तो एक्जिगम क्या रखेंगे जीरो तो वन अपान टू अन्डर रूट वन प्लस जीरो प्लस वन एक ones कि अखेंगे जीरो प्लस याला बन तो कि प्व्या करते हैं नहीं करता है वह जैसे करते हैं बार हम रखेंगे जैसे आप लोग करते हैं यहां पर अगर अपन में लिखा हुआ है कोई भी फंक्शन तो आपको आप डिवाइड रूल बिल्कुल नहीं लगाना है क्योंकि यहां पर आप डिवाइड रूल लगा देंगे कोई को सब्सक्राइब नहीं सी बदल जाएगा इसलिए आपको करेंगे जब तक आपका solution यहां पर 0 by 0 आना बंद ना हो जाए आप एक बार differentiation करेंगे तो आपको चेक करना है यहां पर कि यह 0 by 0 आ रहा है है नहीं अगर नहीं आ रहा है तो आप तुरंत अप्लाई कर देंगे मतलब इसमें जितनी भी लिमिट होगी उसको आप पूट कर द आपके जाए आपका इसका जो एंसर होगा वो निकाल आएगा तो अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद ना है और तो प्लीज हमाएं चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें हमाएं लेटेस्ट वीजियो देखने के लिए बेल आइकन चुरूर दबाएं थैंक यू करें लेल होगा।